Hello everyone, welcome to my channel Food and Art My Passion My Way by Nirupa Gupta. Friends, पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को अपनी paintings बताई थी, जिसमें अलग अलग तरह की पेंटिंग थी। Madhubani, Mithila painting, Warli painting, Pichwai art, Gond art, Mandala and illusion art. दोस्तों, इन सभी paintings का बेस एक ही है, lines, strokes, शेप और हमारा हैंड मूवमेंट। आज हम एकदम बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, जिसकी हमको प्रैक्टिस करनी है और यही सारे जो बेसिक्स हैं हम अपनी इन सभी paintings को बनाने के लिए यूज़ करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे बेसिक्स से। हम सबसे पहले कुछ lines को ड्रॉ करेंगे, lines की प्रैक्टिस करेंगे, जिससे हमारा हैंड मूवमेंट जो है, हमारा रिस्ट का जो मूवमेंट है वो फ्री हो जाएगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं Horizontal line. हॉरिजॉन्टल में आप छोटी लाइन से ही स्टार्ट करिए। इस तरह से आपको Horizontal lines की प्रैक्टिस करनी है। सेकंड हम देख रहे हैं Vertical line. वर्टिकल जो होती है खड़ी लाइन, खड़ी लाइन इस तरह से हमको ड्रॉ करनी है। Vertical lines को Standing लाइन भी कहते हैं। तो देख लेते हैं हम, इसमें हम दो टाइप देखने वाले हैं, अप डाउन, ऊपर से नीचे की तरफ और नीचे से ऊपर की तरफ, और ये डाउन टू अप, नीचे से ऊपर की तरफ। इस तरह से हमको ये Vertical लाइन ड्रॉ करना है। नेक्स्ट लाइन है Slanting lines और Diagonal लाइन। इसमें भी दो टाइप है, अप डाउन, ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर, और ये है डाउन टू अप, नीचे से ऊपर की तरफ।
एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि मैंने मधुबनी आर्ट जो है वो गोबर से नीप के किया है और इस पेपर पे जिस पे मैं आपको ये lines और Shapes बता रही हूँ, ये कॉफ़ी के इससे मैंने टेक्सचर दिया है। देखिए इसमें इस पेपर पर कॉफ़ी का टेक्सचर दिया है, शायद आप लोग देख पा रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट लाइन देखते हैं, reverse slanting line. Reverse slanting में हम इस तरह से जाएंगे। हमने यहाँ पर इस तरह का मूवमेंट किया था, अब हम इस तरह से जाएंगे। यहाँ पर भी दो तरह के हैं, एक अप एंड down, ऊपर से नीचे की तरफ और यहाँ पे नीचे से ऊपर की तरफ। नेक्स्ट है हमारा माउंटेन। माउंटेन में हम Slanting line को यूज़ करने वाले हैं। यहाँ पे स्लांटिंग और रिवर्स स्लांटिंग, फिर से स्लांटिंग और रिवर्स स्लांटिंग, और ये Zig-zag. Zig-zag mountain से मिलता जुलता है इस तरह से। अब ये है wavy line. Next curve line. Curve line में जो है अप और down, और यहाँ पे down, नीचे की तरफ करना है हमको। फिर हम आते हैं Castle पे, तो Castle में भी अप एंड down है। पहले हम एक Sleeping line या हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, फिर हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, इस तरह से हमको करना है। Down में हम यहाँ इस तरफ से चालू करेंगे। नेक्स्ट है step up and down. Step up में इस तरह से हमको स्ट्रक्चर बनाना है। ये हो गया स्टेप अप एंड down. अब हम कर रहे हैं walk around. Next dash, फिर Dotted, फिर हम आते हैं Semicircle पे। Semicircle जो है सी, सी की तरह हमको बनाना है Semicircle. और ये Revers Semicircle, सी का उल्टा। हमने यहाँ तक ये पूरी lines अच्छे से कर ली है। अब देखते हैं स्पाइरल। स्पाइरल में भी दो टाइप है, एक आउट एंड इन। हम बाहर से अंदर की तरफ जाएंगे और इन में अंदर से बाहर की तरफ। ये हमारा स्पाइरल है। अब यहाँ पे हम इन, अंदर से बाहर की तरफ। नेक्स्ट पे आते हैं हम लूप। लूप में भी दो है, एक अप एंड down. अप में हम इस तरफ का लूप बनाएंगे और ये है down.
अब हम कुछ Shapes देख लेते हैं। ये जो Circle है, हमने ये जो Semicircle बनाया है, इन दो को मिला के हम Circle का ड्रॉ करते हैं। Circle तो सभी को आता है बनाना। Triangle, Triangle में भी हम दो टाइप के बना रहे हैं। एक हमने यहाँ पे पॉइंट रखा है, यहाँ अब इस सेकंड वाले इसमें हम नीचे में पॉइंट रखेंगे। ये वाला जो Triangle है ये warli painting में यूज़ किया जाता है। Square, और हमारा आज का आखिरी जो शेप है वो है Rectangle. हमने आज ये इतने lines एंड Shapes को ड्रॉ किया है, देख लीजिए। थोड़ा सा कैमरे का प्रॉब्लम है इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा प्रॉपर। देखिए, मैं कोशिश कर रही हूँ आप लोग को दिखाने की। अब हमने ये जो lines वगैरह ड्रॉ की है इसकी हमको प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि हम यही सब lines, strokes और ये जो सारे Shapes हैं हमारी paintings में यूज़ करने वाले हैं। होप आप लोगों को ये मेरा वीडियो पसंद आया होगा। मैंने जो आपको बताया है ये शायद आपको पसंद आया हो। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, share करिएगा एंड प्लीज़ comment में ज़रूर बताइएगा।
And please don't forget to subscribe my channel. Thank you.